आज के वीडियो का जो विषय है वो यह है कि परिशदी सकूल के बच्चों को हिंदी वा अंगरेजी बोलना सिखाएगा गूगल कहने का मतलब यह है कि हमारे परिशरी विद्यालों में पढ़ने वाले बच्चों को गूगल अंग्रेजी वह हिंदी बोलना वह पढ़ना सिखाएगा इस खबर के अनुसार उत्तर प्रदिश के तकरीबन 1.13 लाग परिशरी प्रात्मिक स्कूलों में पढ़ने वाले छाच शात्रों को हिंदी और अंग्रेजी बोलने का सलीका अब गूगल सिखाएगा मिशन प्रेणा के तहत बच्चों के हिंदी और अंग्रेजी भासा के पठन कौशल को सुधारने के लिए बेसिक सिखाए विभाग ने गूगल से समझोता किया है इसके अंतरगत गूगल ने Read Along Application जिसे हम पहले गूगल बोलो नाम से जानते थे तैयार किया है जिसकी मदब से सटीक उच्चारण सिखाया जाएगा देखे खबर में ये है कि परशदी प्रात्मिक विद्याले और उच्च प्रात्मिक विद्यालों में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उन्हें हिंदी और अंग्रेजी के सही उचारण के लिए बेसिक सिखाए विभाग ने गूगल से एक समझोता किया है और जिसके तहत एक एप का इस्तमाल किया गया है जिस एप का नाम है रीड एलॉंग एप्लिकेशन अगर आपको याद हो कि जो हमने मिशन प्रेड़ना की इपार्ट साला के अंतरगत वीडियो बनाया था उसमें हमने आपको Top Parent एप के बारे में बताया था जिसमें गूगल बोलो एप, चिप्पल एप और मैथ मस्ती एप के बारे में बताया था आरपी जिसे आप academic resource person के नाम से जानते हैं 20 जुलाई से प्रदेश भर में तकरीबन 5.50 लाग सिक्षकों, सिक्षामित्रों एवं अनुदेशकों को online प्रसिक्षन दे रहे हैं ये प्रसिक्षन इस समय चल भी रहा है इस ट्रेनिंग के तहर सिक्षकों, सिक्षामित्रों और अ ट्रेनिंग प्रदान करें 6-11 साल के बच्चों के लिए खास तौर से तैयार यह एप प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है अब देखिए वर्तमान में जो 20 जुलाई से Google meet application पे जो ट्रेनिंग चल रही है जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि यह ट्रेनिंग जो सिक्षकों के लिए 3 हस्ट पुस्ट काई बनाए गई है ध्याना कर्शन मॉडियोल, आधार सिला मॉडियोल, सिक्षन संग्रा मॉडियोल और इसके साथ साथ में प्रेणा सोची, प्रेणा लक्ष और प्रेणा तालिका के बारे में इस ट्रेनिंग में बताया जा रहा है इसके साथी साथ ये भी बताया जा रहा है कि सभी सिच्छक, सिच्छामेत्र और अनुदेशक इस Read Along एप्लिकेशन को स्कूल में पढ़ने वाले सभी बच्चों के अभिभावकों के फोन पे जिनके पास स्मार्ट फोन है के मुबाइल पे स्टॉल करवाएं और 30 जुलाई तक इस एप को कैसे इस्तमाल करना है सभी अभिभावकों को इसकी ट्रेनिंग दे इस एप में सबसे अच्छी बात ये है कि एक बार डाउनलोड करने के बाद यह पूरी तरह आफ्लाइन मोड पर काम करता है इसकी मदद से बच्चे खेल-खेल में सटीक उचारण सीख जाते है mobile screen पर जो वाक की लिखकर आता है उसे बच्चों को सही बोलना होता है प्रतेक सब्द का सही उचारण करने पर उसके उपर स्टार बन कर आ जाता है इस से बच्चों को प्रोचाहान मिलता है देखे एक बार इस एप को डाउनलोड करने के लिए आपको mobile data कि आवशकता है उस खेल खेल में English और Hindi पढ़ना सीख सकते हैं अगर बच्चा एप पर लिखे वे शब्दों को सही पढ़ता है तो उसे स्टार मिलता है और जिससे बच्चों को आगे और अच्छा पढ़ने का प्रोथसाहन मिलता है देखे प्ले स्टोर से आप इस एप को इंस्टॉल कर सकते हैं सुरवाती कख्चाओं में Hindi और अंग्रेजी सीखने और बोलने के लिए बहुत अच्छा एप है इस एप को कैसे इस्तमाल किया जाए ये बहुत आसान है जैसे आप इसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेंगे और जब आप यहाँ ओपन पर क्लिक करेंगे तो ये एप आपको खुद इंस्ट्रक्शन देगा कि आपको करना क्या है इस एप का इस्तमाल बहुत आसान है इसलिए एप को इस्तमाल कैसे किया जाए ये बताने की आवश्यक्ता नहीं है आप स्वता ही सब जान जाएंगे मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो आपक को टाइमली मिलती रहे वीडियो देखने के लिए आप सबी लों का बहुत बहुत धन्यवाद